ओम श्री परमात्मने नमः। तो स्वास्थ्य लाभ कैसे प्राप्त हो? आयुर्वेद शास्त्र में स्वस्थ रहने के लिए कुछ नियम बनाए गए हैं। उन नियमों का पालन यदि एक साधक, एक मनुष्य विधिवत करता है तो उसे स्वास्थ्य लाभ प्राप्त होता है। शरीर के रोगों का वर्णन की विषय सूची आयुर्वेद शास्त्र में मिलती है। फिर रोगों के प्रकार, उसके बाद औषधि औषधि के गुण दोष और उनके प्रकार और औषधि की मात्रा और चिकित्सा। तो आयुर्वेद शास्त्र में रोगी को रोग मुक्त होने के लिए कुछ नियमों का पालन करना होता है, जैसे कि ऋतुचर्या, किस ऋतु में कैसा आहार लेना है, किस ऋतु में क्या खाना है, क्या नहीं खाना है। दूसरा, बरसात ऋतु में, शरद ऋतु में और ग्रीष्म ऋतु में विभिन्न प्रकार की ऋतुओं में विभिन्न प्रकार के भोजनों का वर्णन महर्षि चरक ने किया है। तो ये आप आयुर्वेद शास्त्र पढ़ कर के ये चीज़ सीख सकते हैं, समझ सकते हैं। दूसरा है दिनचर्या, चौबीस घंटे में आपको टाइम से सोना है, टाइम से जागना है, एक्सरसाइज करनी है, प्राणायाम वगैरह, योगिक क्रियाओं को करना है, जप और ध्यान से मानसिक शांति प्राप्त होती है। फिर तीसरा होता है कि पथ्य अपथ्य, रोगी को क्या खाना है, क्या नहीं खाना है। जो जो तत्व या जो खाद्य पदार्थ या जो वस्तुएँ शरीर में रोग बढ़ाती हैं, रोग पैदा करती हैं, उनका परहेज किया जाता है। और वो चीज़ें, वो खाद्य पदार्थ, वो वस्तुएँ जो रोग को कम करती हैं, शरीर को ऊर्जा, बल और शक्ति प्रदान करती हैं, उनका सेवन किया जाता है। फिर होता है कि <clears throat> जलवायु, जैसी जलवायु में व्यक्ति रहता है उसका अफेक्ट उसके शरीर और मन पर पड़ता है। वातावरण, फिर माहौल, जैसे लोगों के बीच में रहता है, जो झगड़ा करने वाले लोग हैं, जो पॉलिटिशियन हैं, या फिर मनमानी आचरण करने वाले हैं, मूढ़ पुरुष जिन्हें कहते हैं, मूढ़ लोग, बेवकूफ़, ऐसे लोगों के सानिध्य में रहने से भी स्वास्थ्य बिगड़ता है, क्योंकि उनके सानिध्य में रहने से मन में हीन भाव पैदा होते हैं। जब व्यक्ति उल्टा सीधा चिंतन करता है तो उसके ब्रेन से हार्मोन्स स्रावित होते हैं और वो उसके शरीर और स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होते हैं। एक स्वस्थ व्यक्ति एक हॉस्पिटल चला जाए जहाँ बहुत से पेशेंट हों, रोगी बीमार पड़े हों, तो उनके सानिध्य में दो दिन रहने से ही उसको आधा बुखार आ जाएगा। तो ये सारे कारण जो तत्व हैं, ये आयुर्वेद शास्त्र को अध्ययन करने से आपको सीखने को मिल जाते हैं। ये सब पढ़ने से, अध्ययन करने से, चिंतन करने से आपको एक आयुर्वेद और एक स्वास्थ्य लाभ की जानकारी प्राप्त होती है।
तो मतलब अब जैसे किसी व्यक्ति को डायबिटीज़ है, एक उदाहरण के तौर पे तो डायबिटीज़ जिन चीज़ों से बढ़ती है, डायबिटीज़ में इंसुलिन की मात्रा का स्राव होता है, बढ़ जाती है। तो वो औषधि विज्ञान में आपको वो जड़ी बूटियाँ या वो औषधियाँ सेवन करनी है जो आपकी बीमारी, आपके रोगों को कम करे और साथ में परहेज करना है। आयुर्वेद का जो कम्युनिकेशन है कॉमन, वो परहेज और दवाई और दिनचर्या को का सम्मिश्रण है कि आप एक संयमित दिनचर्या को अपनाएँ। तो शास्त्रों में जो है हर चीज़ का वर्णन किया गया है। हमारे जो धर्म शास्त्र हैं, चाहे वो धर्म के हों, आयुर्वेद के हों, वो थोड़ा संस्कृत लैंग्वेज में थोड़ा टफ है, उनके जो शब्दकोश हैं, व्याकरण है, तो समझ में नहीं आती है। तो स्वस्थ रहने के लिए यही है कि एक व्यक्ति के लिए कुछ कॉमन नियम दिए जाते हैं जो शास्त्र में बताए गए हैं कि खाना खाने के तुरंत बाद पानी नहीं पीना है, कुछ देर से पीना है और रात्रि को नौ या दस बजे सो जाना है, सुबह पाँच या चार बजे उठ जाना चाहिए, चार बजे उठ जाना चाहिए। उठने के बाद आप प्राणायाम कीजिए, योगासन कीजिए, एक्सरसाइज कीजिए, ध्यान कीजिए। शरीर और मन का घनिष्ठ संबंध होता है। शरीर को मन प्रभावित करता है और मन को शरीर प्रभावित करता है। तो जैसे मन में पाँच कोश होते हैं, प्राण प्राणमय कोश, अन्नमय कोश, मनोमय कोश, विज्ञानमय कोश, आनंदमय कोश। तो ये सब पाँचों कोश निरंतर ध्यान से सक्रिय एक्टिव हो जाते हैं। इनके ओपन होने से साधक काफ़ी चैतन्य, विवेकशील और और तत्वज्ञानी हो जाता है। वो तत्व की ओर आकर्षित होने लगता है। तो शरीर के साथ साथ मन का स्वस्थ रहना भी परम आवश्यक है। एक स्वस्थ तन में एक स्वस्थ मन का वास होता है। मन को स्वस्थ करने के लिए मानसिक क्रियाएँ हैं, भगवान की भक्ति, एक परमात्मा जो निराकार है उसकी उपासना सगुण रूप में करो या निर्गुण रूप में, परमात्मा के लिए संगीत गाना और परमात्मा का ध्यान करना, जप करना, प्राणायाम करना, धारणा, ध्यान, समाधि वगैरह उसके उन नियमों का पालन करना, योग को अपने जीवन शैली में अपनाना। योग जो है वो मन को निर्मल, निरोगी और स्वस्थ बनाने की प्रक्रिया है। असल में अध्यात्म की जो प्रक्रिया है वो मन को निर्मल और निर्दोष बनाने की प्रक्रिया है। आत्मा के आधिपत्य में चलना, चौदह अधिभूत, अधिदेव, अधि अध्यात्म और अधियज्ञ। पांच ज्ञानेंद्रिय, पांच कर्मेंद्रिय, मन, बुद्धि, चित्त, अहंकार को अध्यात्म में लगाना, अध्यात्म में। अधिदेव, इनमें दैवी संपदा का संचार हो जाए, पॉजिटिव एनर्जी, जैसे धारणा, ध्यान, समाधि, ज्ञान, विज्ञान, योग, अध्यात्म, दैवी संपदा जो यज्ञ में है, योग क्रिया, योगा, योग में लगना, योग अभ्यास करना, निरंतर योग का अभ्यास करने से ये हो जाता है। और शरीर और मन को स्वस्थ रखना ही संपूर्ण आरोग्य लाभ है। तो शरीर में जो रोग होता है, पहले उस रोग की प्रकृति को एक रोगी समझे, डॉक्टर या वैद्य से चिकित्सा लेने के बाद उस दवाई को नियमित सेवन करे, साथ में परहेज करे, तो उसे स्वास्थ्य लाभ हो जाता है। और जीवन में तीन प्रकार का ज्ञान परम आवश्यक है। एक आयुर्वेद का ज्ञान, दूसरा ये व्यक्तिगत है हम जो हमारे लिए एक लाइफ स्टाइल, एक फिटनेस के लिए, दूसरा योग का ज्ञान, अध्यात्म का, जो मन को निर्मल और निर्दोष बनाता है शांति के लिए, और तीसरा है सामाजिकता का ज्ञान, क्योंकि हम समाज के बीच में रह रहे हैं तो समाजशास्त्र, तो समाज के बारे में हमें जानकारी होनी चाहिए। ये तीनों प्रकार का ज्ञान व्यवहारिक है, नैतिक है। एक मनुष्य सौ साल तक जीता है, अस्सी साल, नब्बे साल तक, तो ये तीन प्रकार का ज्ञान उसके पूरे जीवन में एक महत्वपूर्ण योगदान निभाता है। ज्ञान भगवान श्री कृष्ण भी कहते हैं गीता में, न ही ज्ञानेन सदृश्यम पवित्रमियम न विद्यते तत्संयम योग संसिद्धिम कालिनाथ विचिदात, कि हे अर्जुन, ये इस ज्ञान के समान पवित्र करने वाला दूसरा कुछ भी नहीं है इस संसार में। लेकिन ये ज्ञान निरंतर योगाचरण के द्वारा समस्त इंद्रियों को संयम करके मन को निरंतर ध्यान में लगा के प्राप्त होता है। और इस ज्ञान के समान पवित्र करने वाला कुछ भी नहीं है इस संसार में। इस ज्ञान की प्राप्ति कैसे होती है? योग और ध्यान से। तो योगासन जो होते हैं वो विभिन्न प्रकार के रोगों में अपना काम करते हैं, जैसे सर्वांग समासन, कुक्कुटासन, सिद्धासन, गरुड़ासन, वृश्चिकासन, सर्वांग समासन या हलासन, स्वसासन। चौरासी लाख योनियों में सब चौरासी प्रकार के आसनों का वर्णन किया गया है। सब विभिन्न प्रकार के आसन विभिन्न प्रकार के रोगों में काम करते हैं। उसके लिए किसी अच्छे गुरु, योग गुरु की सानिध्य की आवश्यकता है। किसी अच्छे योग गुरु का सानिध्य हो और हमें आयुर्वेद का ज्ञान हो और जीवन को हम शांति और आनंदपूर्वक जिएँ, रोग मुक्त। तो आयुर्वेद और धर्म, ये दो प्रकार का ज्ञान व्यवहारिक और पूर्ण रूप से नैतिक है। ये आपको होना ही होना चाहिए। इसके लिए आप अच्छी बुक्स खरीद लें और उनको स्टडी करें और उस पर चिंतन करें, ध्यान करें, तो धीरे धीरे आपको ज्ञान होने लगेगा। जड़ी बूटियों का ज्ञान होने से कभी व्यक्ति को डॉक्टर उपलब्ध नहीं है तो भी वो जानकार है तो अपने से भी वो मेडिसिन करके स्वस्थ हो सकता है। तो ये ज्ञान जो होता है, जानकारी, वो हमेशा से जीवन रक्षक और जीवन का सारथी है। आप्त पुरुषों की वाणी में वेद, वेदांत, उपनिषद, रामायण, गीता, योग दर्शन, ब्रह्मसूत्र, महर्षि चरक का ayurved Shastra, ये सब आता है। और ये ये ज्ञान पूर्ण रूप से नैतिक है और इस ज्ञान के द्वारा समस्त प्राणियों का, जीवों का भला होता है। तो ज्ञान की प्राप्ति के लिए ही तो शिक्षा है और शिक्षा के विभिन्न आयाम हैं, विभिन्न स्तर हैं। अधिकांश ज्ञान प्राप्त करने के लिए महापुरुषों ने वनों में एकांत में तप किया। योग साधना और तपस्या से बुद्धि निर्मल होती है। बुद्धि जब समाधि में स्थिर हो जाती है तो उसे समत्व की सिद्धि कहते हैं, आत्मज्ञान, तत्वज्ञान। और तत्वज्ञानी जो होते हैं वो फिर किसी चीज़ का अध्ययन करें, चाहे आयुर्वेद हो, अध्यात्म हो या खगोल विज्ञान हो, उनकी जानकारी बहुत साइंटिफिक और बहुत स्टेटस होती है। तो ayurved Shastra आप खरीद सकते हैं, charak sanhita और और भी छोटी किताबें, आप उनको अध्ययन करें, अपने स्वास्थ्य के लिए व्यायाम करें, एक्सरसाइज करें और अध्ययन करें, तो आपको जो है स्वास्थ्य लाभ होगा, शारीरिक और मानसिक। शरीर में पाँच प्रकार से वायु प्रवाहित है, प्राण वायु, अपान वायु, समान वायु, व्यान वायु, उदान वायु। इस पंच वायु में महत्वपूर्ण श्वास और प्रश्वास है, प्राण वायु, अपान वायु। तो प्राण वायु जिसे हम खींचते हैं और अपान वायु जिसे हम बाहर निकालते हैं, इन दोनों प्रकार की वायु से मन जुड़ा हुआ है, जो मन चिंतन करता है। मन में तीन गुण कार्य करते हैं, सात्विक, राजस, तामस। जब मन में तमोगुण होता है तो शरीर और मन पर आलस्य, निद्रा, प्रमाद, विषय विकारों का बाहुल्य होता है। जब मन पर राजसी गुण होता है तो शरीर इंद्रियों में उत्तेजना, वेग, मन में चंचलता, शांति, प्रमाद और राग द्वेष, कामना, इच्छाएँ, राजसी भावनाओं का बाहुल्य होता है। और मन में सात्विक गुण होने पर धारणा, ध्यान, समाधि, ज्ञान, विज्ञान होता है। लेकिन जब मन गुणातीत हो जाता है, आकाशवत, तब उस मन की अवस्था स्थिर कही जाती है। बुद्धि का समत्व में स्थिर होना स्थित प्रज्ञ है। और ऐसी मन की अवस्था योग और निरंतर ध्यान से प्राप्त होती है, योग साधना से। और जब बुद्धि स्थिर हो जाती है तब फिर आप आयुर्वेद को पढ़ेंगे, उस पर चिंतन करें या आप धर्मशास्त्रों पर चिंतन करें, आपका चिंतन, आपका ज्ञान अत्यंत सूक्ष्म और अत्यंत साइंटिफिक और स्थिर रहेगा। और ज्ञान की प्राप्ति किताब पढ़ने से होती है, सुनने से, देखने से, लेकिन मनन चिंतन से बहुत सूक्ष्म और गहन ज्ञान प्राप्त होता है। तो ज्ञानियों ने हमेशा सात्विक जीवन को अपनाया, क्योंकि सात्विक जीवन जीने से ज्ञान की प्राप्ति अत्यंत उच्च आयाम में और उच्चतम स्तर पर होती है। तो स्वस्थ रहने के लिए हमें व्यायाम करना है, नियमित दिनचर्या और ऋतुचर्या को अपनाना है और पथ्य अपथ्य का विशेष ध्यान रखना है और आहार में सात्विक, गर्म और पवित्र आहार लेना है। और फिर उसमें जैसे कोई तत्व, विटामिन्स, प्रोटीन, मिनरल्स वगैरह जो फलों में पाए जाने वाले तत्व हैं, औषधियों में पाए जाने वाले तत्व, वो सब ज्ञान हमें आयुर्वेद से हो जाएगा। फिर हम उसके हिसाब से अपने आप को एडजस्ट कर सकते हैं। किसी की पित्त प्रधान प्रकृति होती है, किसी की वात, किसी की कफ, तो जिसकी जैसी प्रकृति है उसको वैसा आहार दिया जाता है। इस प्रकार से आयुर्वेद और अध्यात्म का ज्ञान अत्यंत नैतिक और महत्वपूर्ण है। ये हर मनुष्य के जीवन में होना चाहिए। इस ज्ञान के होने से व्यक्ति अपने पूरे जीवन को सुख, शांति और निरोगी और आरोग्य लाभ के साथ जी सकता है। तो ज्ञान जो है वो अनंत है और मनुष्य के पास उतना ज्ञान होना परम आवश्यक है जो उसके जीवन में महत्वपूर्ण है।
और आयुर्वेद और अध्यात्म और योग, ये हमारे शरीर और मन के निरोग रखने और उनको स्वस्थ रखने के आयाम हैं, इसलिए ये महत्वपूर्ण है। इसका अर्थ ये नहीं है कि जो और चीज़ें हैं वो महत्वपूर्ण नहीं हैं, वो भी महत्वपूर्ण है, लेकिन उसके लिए विभाग बना दिए गए हैं। Civil engineer, electrical, mechanical, medical line में भी एलोपैथी, हेमोपैथी, तरवामपैथी, इलेक्ट्रोनोपैथी, खगोल विज्ञान की अलग ब्रांच है, इंटरनेट की दुनिया अलग है, कृषि विज्ञान अलग है। तो ये सब ज्ञान ही है। वो ज्ञान भी महत्वपूर्ण है जीवन यापन के लिए, जीवन में जो हम काम करते हैं उसके लिए। लेकिन व्यक्तिगत शरीर के स्वास्थ्य के लिए आयुर्वेद का ज्ञान और मन के स्वास्थ्य के लिए अध्यात्म का ज्ञान अति अनिवार्य हो जाता है। और जो ज्ञान, जो ज्ञानी लोग होते हैं वो अपने जीवन को ज्ञान पूर्वक जीवन को जीते हैं, स्वस्थ निरोगी, और उनके जीवन में क्रांति होती है। अध्यात्म तो चेतना के विकास के लिए है कि आपके मन, आपके भावनाओं, आपके थॉट्स, आपका इमोशन कितना विकसित हो जाए। भावनाओं का सर्वोच्च प्रवाह अध्यात्म है। तो योग साधना करने से मनुष्य के व्यक्तित्व का विकास होता है, उसकी भावनाओं का विकास होता है, उसके सोचने समझने का विकास होता है। और ज्ञान ही मनुष्य को एक प्रेम, दया, करुणा, आनंद से भर सकता है। विश्व शांति संगठन जो है कि एक विश्व को अपना परिवार समझो, समस्त जीवों को प्रकृति पुरुष से उत्पन्न समझो और इसे अपन प्रकृति और पुरुष को ही अपने शाश्वत माता पिता मानो और समस्त प्राणी जड़ और चेतन प्रकृति पुरुष से ही उत्पन्न हुए हैं, इसलिए जीवों के प्रति करुणा की भावना रखो, ऐसा भगवान बुद्ध भी कहते हैं। तो ज्ञानियों ने, महापुरुषों ने, सिद्धों ने समाज को हमेशा सत्य, न्याय, नीति और एक साम्यवाद का सिद्धांत दिया। तो पूरे विश्व शांति के लिए पहले हमारे अंदर शांति और ज्ञान और सत्य का बोध होना परम आवश्यक है। और समस्त मनुष्य एक हैं, सबके हृदय में एक ईश्वर का वास है और सारी सृष्टि का केंद्र परम तत्व परमात्मा है। ये महत्वपूर्ण बातें हैं धर्म सिद्धांत की, कि एक ईश्वर है, उसके अंश समस्त प्राणी हैं और उस परमात्मा की भक्ति करके सब मोक्ष, शांति, निर्वाण और परम मुक्ति प्राप्त कर सकते हैं। ओम श्री परमात्मने नमः।